Hello friends, welcome to technical TalkZ. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि yono sbi ऐप में कुछ दिनों से कुछ एरर आ रहे हैं जिसके कारण आप ऐप ओपन नहीं कर सकते। तो मैं आपको इसी का सॉल्यूशन देने वाला हूं, तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी यूज़फुल वीडियो होने वाला है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ता-, ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, कुछ दिनों से अगर आप yono sbi app open करने की ट्राई कर रहे होंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का एरर शो हो रहा होगा जिसके कारण आप ऐप यूज़ नहीं कर पा रहे। यहाँ पर ये जो एरर है वो M007 वाला है। यहाँ पर लिखा है sorry it seems you are not using the latest version of the app, please download the latest version for smooth and better experience. तो दोस्तों, yono sbi ऐप ने हाल ही में एक अपडेट दिया है, एक बड़ा सा अपडेट दिया है जिसके कारण आप ये जो ओल्ड वर्जन है उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वही बात बताई गई है कि आप ओल्ड वर्जन यूज़ कर रहे हैं yono sbi ऐप की, आप नई वर्जन डाउनलोड करें, उसके बाद आपकी ऐप स्मूथली चलने लगेगी। तो सबसे पहले तो आपको बैक चले जाना है और आपके मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद yono sbi लिखकर सर्च कर लीजिए और इसके अंदर एंटर हो जाएंगे। दोस्तों, आप जैसे ही yono sbi में एंटर होंगे उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो ओपन वाला मेरे पास सिंबल है वहाँ पर आपको एक अपडेट का ऑप्शन शो कर दिया जाएगा। तो सिंपल आपको वहाँ पर अपडेट पर टैप कर लेना है और आपकी ऐप अपडेट कर लेने हैं। मैंने हाल ही में ऐप अपडेट कर ली है तो मेरे पास अपडेट का ऑप्शन नहीं शो रहा है, लेकिन आप जैसे ही ऐप अपडेट कर लेंगे उसके बाद आपकी yono sbi app open हो जाएगी। दोस्तों, बात यहीं पर ही ख़त्म नहीं होती है। आप अपडेट करेंगे उसके बाद आपकी ऐप तो ओपन हो जाएगी, लेकिन उसके बाद आपको एक नई रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। हर किसी yono यूज़र को उस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। वो पूरी प्रोसेस क्या है, मैंने उसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बना रखी है हाल ही में, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और आपको ऊपर कार्ट में भी वो वीडियो शो करने लगेगी और वो वीडियो आपको इस वीडियो के लास्ट में भी मिल जाएगी। तो वो वीडियो ज़रूर से देखेगा। उसी प्रोसेस के ज़रिए आपको अब रजिस्ट्रेशन करना होगा जो कि बिल्कुल नई प्रोसेस है। तो अगर मैं यहाँ पर टैप कर लेता हूँ तो यहाँ पर आपको यही बात बोली गई है, as an enhanced security feature and for regular compliance the registration process for YONO SBI mobile application has been modified. यानी कि नया सिक्योरिटी अपडेट दिया गया है जिसके बाद yono sbi मोबाइल में रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस मॉडिफाई की गई है। इस नई प्रोसेस में आपके बैंक के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक मैसेज करके उसको वैलिडेट किया जाएगा, वेरीफाई किया जाएगा। और दोस्तों, इस अपडेट के बाद एक बात खास ध्यान रखनी है कि आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो आप जिस भी मोबाइल में yono यूज़ करते हैं उसी मोबाइल में वो सिम कार्ड होना चाहिए, वो मोबाइल नंबर होना चाहिए, तो ही आप yono यूज़ कर सकेंगे। अदरवाइज़ वेरिफिकेशन ही नहीं होगा, आप yono ओपन नहीं कर पाएंगे।
तो पहले होता था कि आप किसी और मोबाइल में अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रखते हैं और किसी और मोबाइल में आप yono यूज़ करते थे, वो पहले होता था, लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा। आपका जिस मोबाइल में yono है उसी मोबाइल में आपको वो मोबाइल नंबर रखना होगा, तो ही आप yono यूज़ कर सकेंगे। दोस्तों कुछ इस तरह आपको ये एरर सॉल्व करना है। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। और मैंने नई रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के ऊपर जो वीडियो बना रखे हैं वो आप देख सकते हैं।